Cyber Security से संबंधित हैं। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, वैसे तो साइबर अटैक्स जो हैं वो रिलेटिवली एक नया फेनोमेनन है, लेकिन आज के समय में साइबर अटैक्स से जो खतरा है ना, उतना ही है जितना कि आतंकवाद यानी टेररिज्म से खतरा है। साइबर अटैक्स के बारे में वर्ल्ड जागरूक हुआ सबसे पहले 2010 में। 2010 में स्टैक्सनेट एक वायरस है, इस वायरस ने इन्फेक्ट किया था ईरान में बहुत सारे कंप्यूटर सिस्टम्स को। कहा जाता है कि ईरान और यूएसए के जो हैकर्स हैं ना, उन्होंने ईरान के वो कंप्यूटर्स जो ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम में यूज हो रहे थे उन पर इस वायरस की सहायता से अटैक किया, स्टैक्सनेट वायरस। मकसद ये था ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम चल रहा है ना, या तो उसे डिस्ट्रॉय करना या फिर उसे डिले करना। उसके बाद 2012 में सऊदी अरेबिया की एक नेशनल ऑयल कंपनी है अरामको, अरामको ऑयल कंपनी के बहुत सारे कंप्यूटर्स पर अटैक हुआ था और कहा जाता है कि 30,000 कंप्यूटर्स में से जो डेटा है वो गायब हो गया था। ये जो अटैक है वो ईरान ने करवाया था। उसी प्रकार से ईरान पर यह भी आरोप लगता है कि कुछ हफ्ते बाद कतर की national gas company race gas के ऊपर भी अटैक करवाया गया, इस कंपनी की फंक्शनिंग को, ऑपरेशंस को प्रभावित करने के लिए। ये कार्टून है उस समय आया था जब न्यूक्लियर प्रोग्राम पर अटैक हुआ था ईरान के। जब देखो 2010 के आसपास ये जो बड़े-बड़े मेजर साइबर अटैक्स हुए ना, तो उस समय यूएस के डिफेंस सेक्रेटरी लियोन पेनेटा, इन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि आने वाले समय में हमें साइबर पर्ल हार्बर के लिए तैयार रहना चाहिए। पर्ल हार्बर के बारे में आपने सुना होगा, यूएसए की साइट थी पर्ल हार्बर और यहां पे जापान के द्वारा सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान मेजर अटैक कैरी आउट किया गया। ये जो अटैक था ना बहुत ज्यादा अनएक्सपेक्टेड था। इस अटैक में यूएसए के ऑलमोस्ट 2500 के आसपास जो मिलिट्री पर्सनल या फिर सिविलियंस थे वो मारे गए। ये बहुत बड़ा मेजर और सिंक्रोनाइज्ड अटैक था यूएसए के ऊपर। तो उसी प्रकार से यूएसए के डिफेंस सेक्रेटरी का यह कहना था, जिस प्रकार से पर्ल हार्बर का अटैक बहुत बड़ा और मेजर अटैक था और यूएसए को भनक भी नहीं लगी कि इस प्रकार से जापान हमारे ऊपर अटैक करने वाला है, उसी प्रकार से यूएसए की जो साइबर एसेट्स हैं उनके ऊपर पर्ल हार्बर जैसा बहुत बड़ा अटैक हो सकता है, हमें उसके लिए पहले से तैयार रहने की आवश्यकता है। बट देखो राइटर इस सोच से इत्तेफाक नहीं रखते। राइटर के अनुसार यूएसए जहां स्ट्रेटजी बना रहा है कि कल को रशिया या फिर चाइना जैसे देश यूएसए की एसेट्स के ऊपर पर्ल हार्बर जैसा बहुत बड़ा साइबर अटैक कैरी आउट कर सकते हैं, दूसरी तरफ पिछले 10 सालों में साइबर अटैक्स देखो काफी ज्यादा हुए हैं, लेकिन छोटे-छोटे स्केल के हुए हैं।
यूएसए का फोकस बहुत बड़े साइबर अटैक पर है, जबकि इसी बीच जो छोटे-छोटे साइबर अटैक्स हैं ना, उनकी संख्या पिछले 10 सालों में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। जैसे 2021 की बात कीजिए, 2021 में यूएसए में सोलर विंड्स अटैक हुआ। सोलर विंड्स यूएसए की एक आईटी फर्म है और इसके ऊपर अटैक हुआ था। अटैक होने की वजह से यूएसए की सरकार का भी बहुत सारा डेटा जो है वो कॉम्प्रोमाइज हो गया था, क्योंकि ये आईटी फर्म यूएसए की होमलैंड सिक्योरिटी से संबंधित जो डिपार्टमेंट है ना, उसे भी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही थी। उसी प्रकार से कॉलोनियल पाइपलाइन अटैक, इसमें क्या हुआ था, ये तो देखो एक रैंसमवेयर अटैक था। रैंसमवेयर अटैक में क्या होता है, जो रैंसमवेयर मालवेयर होता है वो अटैक करता है सिस्टम के ऊपर और फिरौती मांगता है। मतलब मान लीजिए किसी के कंप्यूटर पे रैंसमवेयर मालवेयर ने अटैक किया ना, तो इस प्रकार की स्क्रीन दिखने लगेगी, आप कुछ भी एक्सेस नहीं कर सकोगे, अपना डेटा एक्सेस नहीं कर सकोगे, और आपको बोला जाएगा कि आज अगर आप अपना डेटा एक्सेस करना चाहते हो तो पहले आप हमें रैंसम दीजिए, यानी फिरौती दीजिए, तभी आप अपने डेटा को एक्सेस कर सकोगे। आज के समय में ना अगला पॉइंट यही है, आज के समय में हेल्थ सेक्टर में इस प्रकार के रैंसमवेयर अटैक काफी ज्यादा होने लगे हैं। जैसे हॉस्पिटल है कोई, मान लीजिए गंगाराम हॉस्पिटल है, गंगाराम हॉस्पिटल में जो सिस्टम्स का नेटवर्क है ना, उसके ऊपर इस रैंसमवेयर मालवेयर ने अटैक कर दिया, तो पूरा जो गंगाराम हॉस्पिटल प्रशासन है ना, वो अपने सिस्टम्स को एक्सेस नहीं कर पाएगा। हर सिस्टम पे इस प्रकार की स्क्रीन दिखने लगेगी, अगर आप अपने सिस्टम्स को एक्सेस करना चाहते हो तो फिरौती दीजिए बिटकॉइन की फॉर्म में या फिर दूसरे क्रिप्टो करेंसीज की फॉर्म में। तो हॉस्पिटल प्रशासन को मजबूरी में देखो या तो रैंसम चुकानी पड़ेगी या फिर उनको पेन नोटबुक वाले मॉडल पे आना पड़ेगा उस समय में। लेकिन देखो जब वो कुछ भी डेटा एक्सेस नहीं कर पाएंगे तो उनका सारा जो काम है वो ठप हो जाएगा, मरीजों का जो इलाज है वो भी प्रभावित होगा। इस प्रकार के हेल्थ सेक्टर में जो रैंसमवेयर के अटैक्स है ना, आज के समय में काफी ज्यादा होने लगे हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है कॉस्ट ऑफ साइबर अटैक्स। देखो पूरे वर्ल्ड में आपको पता है तरह तरह के इलीगल ट्रेड्स होते हैं, जैसे ड्रग्स का व्यापार, वुमेन ट्रैफिकिंग, बहुत सारे इलीगल व्यापार होते हैं। उन सबको अगर आप मिला दो ना, उससे भी ज्यादा नुकसान होता है साइबर अटैक से। 2020 में टोटल साइबर अटैक्स की वजह से कितना नुकसान हुआ, तीन ट्रिलियन डॉलर से लेकर चार ट्रिलियन डॉलर्स के बीच में। और इससे देखो सिर्फ प्राइवेट फर्म से प्रभावित नहीं है, मतलब खतरा सिर्फ प्राइवेट फर्म्स को नहीं है, सरकारी फर्म्स को भी है। मेन थ्रेट्स क्या है, मेन थ्रेट्स देखो जैसे क्रेडेंशियल थ्रेट्स। क्रेडेंशियल थ्रेट मतलब जो हैकर होते हैं वो आपके क्रेडेंशियल यानी यूजर आईडी एंड पासवर्ड चुराने की कोशिश करते हैं। बाद में अगर उनको आपके क्रेडेंशियल्स यानी यूजर आईडी एंड पासवर्ड मिल गया तो फिर वो आपके अकाउंट को एक्सेस करने की कोशिश करते हैं। डेटा ब्रीच, डेटा की चोरी, फिशिंग, आपके पास मेल आती है कई बार मेल अकाउंट्स में कि आप लॉटरी जीत चुके हो, इस लिंक पे क्लिक कीजिए, कभी मत करना, आप तो क्या ही करते होंगे, लेकिन जो लोग ज़्यादा अवेयर नहीं हैं वो कई बार कर देते हैं, तो इससे उनका जो डेटा है ना वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है और हैकर्स उस डेटा का गलत इस्तेमाल कर लेते हैं। नेक्स्ट, रैंसमवेयर अटैक, जिसके बारे में अभी हमने जाना। IT outage, कई बार आप ऐसी खबरें पढ़ते हो कि ट्विटर या फिर व्हाट्सएप आधे घंटे के लिए ठप हो गया, वो उसको कहते हैं आउटेज। बहुत बार तो ये देखो आउटेज कंपनी की तरफ से ही होती है, जैसे ट्विटर, व्हाट्सएप ये मेंटेनेंस कर रहे थे, लेकिन बहुत बार ना हैकर्स की वजह से भी ये आउटेज हो जाती है, मतलब इन प्लेटफॉर्म्स की जो सर्विसेज हैं वो प्रभावित हो जाती हैं। रिस्क काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ है आज के समय में हेल्थ केयर सेक्टर में, education, research, communication and government departments में, क्योंकि यहाँ पर ना जैसे बैंक है, बैंक वाले तो आपको उनको पता है अटैक हो सकता है, वो पहले से सजग रहते हैं, लेकिन health care, education sector, research sector, इनका ज़्यादा फोकस नहीं होता Cyber Security पर, इसलिए ये सॉफ्ट टारगेट्स हैं। और अब तो देखो आपको पता है कोविड नाइन्टीन की महामारी के बाद वर्क फ्रॉम होम ज़्यादा हो रहा है, तो फिर अटैक की जो संभावनाएं हैं ना वो भी बढ़ गई हैं। हर दस सेकंड में एक साइबर अटैक हो रहा है। रैंसमवेयर जैसे अटैक्स ना सिर्फ सरकार को बल्कि छोटी-छोटी फर्म्स को भी बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहे हैं, उन पर मेजर इंपैक्ट डाल रहे हैं, यानी चैलेंज जो है वो काफ़ी बड़ा है। देखो चैलेंज बड़ा है इस वजह से जो Cyber Security एक्सपर्ट्स हैं ना उनको हैकर से, क्रिमिनल से दो कदम आगे रहना पड़ेगा। साइबर अटैक से बचने के लिए दोनों तरह की स्ट्रेटेजीज की आवश्यकता है, प्रिवेंटिव स्ट्रेटेजी भी और रिएक्टिव Cyber Security स्ट्रेटेजी भी। प्रिवेंटिव स्ट्रेटेजी देखो वो सारे स्टेप्स उठाना, वो सारे उपाय करना ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि साइबर अटैक हो ही ना, मतलब कोई कसर ना छोड़ना, सिक्योरिटी में कोई लूप होल ना छोड़ना। लेकिन देखो फिर भी साइबर अटैक हो जाता है तो उसके लिए तैयार रहना चाहिए विभिन्न फर्म्स को, चाहे वो प्राइवेट हो गवर्नमेंट हो। मतलब रिजिलियंस डेवलप करने की आवश्यकता है। रिजिलियंस जैसे कि देखो साइबर अटैक हो भी जाता है तो ऐसा नहीं कि आपका पूरा जो कामकाज है वही ठप पड़ गया। रिजिलियंस कैसे डेवलप की जा सकती है? जैसे देखो डेटा जो है, डेटा का बैकअप रख के दो तीन जगह आप डेटा का बैकअप रखोगे, आपका सिस्टम हैक भी हो गया, रैंसमवेयर मालवेयर ने फिरौती मांग भी ली, कोई बात नहीं भैया हमारा डेटा दूसरी जगह पे पड़ा है, हम आपको फिरौती नहीं देंगे। दूसरा एग्जाम्पल रिजिलियंस का, कुछ काम आप डिजिटली करो, कुछ फिजिकली करो, मतलब पूरी तरह से हर चीज के लिए डिजिटल चीजों पे डिपेंड मत करो, और करो तो सिस्टम को इस प्रकार से डिवाइड डिवाइड करो कि आपका एक ब्लॉक अगर हैक हुआ है तो दूसरे ब्लॉक्स पे, दूसरे जो एंटिटीज है ना, उन पे कोई असर ना पड़े। समझ गए? मतलब रिजिलियंस डेवलप करने की आवश्यकता है। अगर अटैक हो भी जाता है तो उसके लिए आप प्रिपेयर रहो। अटैक होने के बाद आपके क्या स्टेप्स होंगे, उसका जो रोड मैप है वो पहले से तैयार हो। इसके लिए ज्यादा से ज्यादा अवेयरनेस फैलाने की आवश्यकता है। सरकार को तो अवेयर होने की आवश्यकता है ही, लेकिन देखो छोटी छोटी जो फर्म्स है ना, जिन जो सॉफ्ट टारगेट होती हैं, जिनको ज्यादा खतरा होता है, उनको अवेयर करने की आवश्यकता है साइबर अटैक्स के बारे में। यहां पे कुछ टेक्निकल स्टेप्स भी बताए गए हैं, जैसे S A S C secure access service edge, इससे साइबर अटैक्स के रिस्क को कम किया जा सकता है। C A S B cloud access security broker, S W G security web gateway, इनसे जो वेब बेस्ड थ्रेट्स हैं उनके रिस्क को कम किया जा सकता है। इनको हम डिटेल में नहीं डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि अपने आप में ये बड़े बड़े कंसेप्ट्स हैं IT industry के। फिलहाल आप नाम याद रखिए, आंसर्स में आपको अगर पॉइंट्स लिखने हों। लास्ट में राइटर वे फॉरवर्ड में ये बोलते हैं, देखो जो यूएसए की सोच है ना कि बहुत बड़ा पर्ल हार्बर टाइप का साइबर अटैक होगा, वार होगा, देखो नियर फ्यूचर में ये सब पॉसिबल नहीं है। अटैक्स जो पिछले दस सालों में धीरे धीरे करके छोटे छोटे हुए हैं ना, वैसे अटैक्स को रोकने के लिए आपको प्रयास करने होंगे। छोटी कंपनीज को भी ये समझना होगा। आपके पास ये जो ऑप्शन होता है ना, क्योंकि छोटी कंपनीज का प्रॉफिट भी छोटा होता है, तो देखो वो ज्यादा इच्छुक नहीं होते Cyber Security पे इन्वेस्ट करने में, लेकिन एक बार साइबर अटैक हो गया ना तो उनकी बरसों बरस की जो मेहनत है ना वो चली जाती है। तो इसलिए छोटी फर्म्स को यह समझने की आवश्यकता है, आप पूरी तरह से Cyber Security को मत इग्नोर कीजिए, क्योंकि अगर साइबर अटैक एक बार हो गया तो फिर आपको इसका बड़ा खामियाजा चुकाना पड़ेगा। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Cyber Security के बारे में। आर्टिकल को समाप्त करने से पहले एक जो टर्म है ना उसका भी जिक्र है इस आर्टिकल में, zero trust model. Zero trust model में क्या होता है, जो भी स्टेक होल्डर्स होते हैं, मान लीजिए किसी कंपनी में जिन जिन पर्सन्स के पास डेटा की एक्सेस है ना, वो इससे पहले कि डेटा को एक्सेस कर सकें, स्ट्रिक्ट वेरिफिकेशन, स्ट्रिक्ट ऑथेंटिकेशन, ताकि कोई भी ऐसा पर्सन जो ऑथराइज्ड नहीं है वो डेटा को किसी भी प्रकार से एक्सेस ना कर पाए, ताकि डेटा के कॉम्प्रोमाइज होने से रोका जा सके। ये है जीरो ट्रस्ट मॉडल। तो ये जो मॉडल है वो भी अपने आप में इसकी लिमिटेशंस हैं, ऐसा राइटर बोल देते हैं। जिक्र आया इसलिए मैंने आपको बता दिया, जीरो ट्रस्ट मॉडल का इसमें मेंशन है। अब चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ।